Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9.
Ajmer में सोमवार देर शाम जो रिपोर्ट आई है मेडिकल की, उसके अंदर Ajmer में चार नए कोरोना पॉजिटिव के मामले सामने आए हैं और ये चार नए जो पॉजिटिव मामले सामने आए हैं उसके हम आपको जानकारी दे देते हैं, जिसमें तीन महिलाएं हैं और एक पुरुष कोरोना पॉजिटिव सामने आया है। ये जो चारों कोरोना पॉजिटिव मरीज हैं ये पहले से ही जो कोरोना पॉजिटिव शख्स है उस केस से संबंधित हैं। हालांकि अभी तक ये स्पष्ट तौर पर नहीं बताया गया है कि आखिरकार ये कौन से कोरोना पॉजिटिव मरीज जो है उससे संपर्क में आए हैं, लेकिन ये स्पष्ट कर दिया गया है कि ये पहले से ही जो इनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग हुई है उसके आधार पर ये बात बताई गई है कि ये contact with Covid positive case से हैं और इसीलिए ये चारों अब कोरोना पॉजिटिव इनकी रिपोर्ट आई है, जिसमें तीन महिलाएं हैं, एक पुरुष है। जानकारी हम दे देते हैं आपको, जिसमें से एक जो युवती है इसकी जो उम्र है वो 16 वर्ष है और ये मुस्लिम मोची इलाके से आती है। इसके साथ में एक पुरुष है जिसकी उम्र 27 साल है, ये सलावट जो सिलावट मोहल्ला है लाखन कोटड़ी में, वहाँ से आते हैं। इसके साथ में दो और महिलाएं हैं जिसमें से एक की जो उम्र है वो 25 वर्ष है और एक की उम्र 40 वर्ष है। ये दोनों ही महिलाएं सिलावट मोहल्ला लाखन कोटड़ी से आती हैं। लगातार जिला प्रशासन और मेडिकल की जो चिकित्सा विभाग की जो टीम है वो उनका जो फोकस है वो स्क्रीनिंग को लेकर है। मुस्लिम मोची मोची इलाका लाखन कोटड़ी का जो इलाका है, यहाँ से जिस तरीके से केसेस की संख्या आ रही है तो लगातार चिकित्सा विभाग की ये कोशिश है कि यहाँ पर स्क्रीनिंग और यहाँ की कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग प्रॉपर तरीके से की जाए। लेकिन फिर भी कई कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग इस तरीके की हैं जो बताई नहीं गई थी स्पष्ट तौर पर, लेकिन जब इस तरीके से मामले कॉन्टैक्ट जो कोरोना पॉजिटिव के मामले सामने आते हैं तब जाकर हकीकत खुलती है कि आखिरकार जब से लॉकडाउन 1.0 शुरू हुआ है तब से लेकर अभी तक इन लोगों ने मामलों को दबा कर रखा था। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग पूरी तरीके से नहीं थी। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग जिस तरीके से पूछताछ में होती है उसके अंदर तमाम बाकी के जो संपर्क में जो लोग आए थे उनकी जानकारी नहीं दी गई थी और उसी का नतीजा ये है कि ये दरगाह के जो आसपास का इलाका है जहां से कोरोना के मरीज लगातार सामने आ रहे हैं, उसका ये एक बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि कॉन्टैक्ट जो ट्रेसिंग हुई है उसमें लोग सही तरीके से संपर्क जिन जिन लोगों से हुआ है उनकी जानकारी नहीं दे रहे हैं। अब जो Ajmer के जेएलएन अस्पताल है वहाँ से जो मेडिकल बुलेटिन जारी हुआ है उसके मुताबिक हम आपको बता देते हैं कि जो शाम सोमवार शाम तक जो आंकड़े Ajmer में थे वो कुल एक सौ उनसत्तर मरीजों के पॉजिटिव के आंकड़े थे, लेकिन सोमवार रात होते होते जो 9 बजे की बुलेटिन आई है उस बुलेटिन तक Ajmer में चार नए और पॉजिटिव के मामले सामने आ गए हैं और, और अब Ajmer के अंदर एक सौ कोरोना पॉजिटिव के मरीज हो चुके हैं। इसके साथ में जब कोविड नाइन्टीन का मामला बहुत तेज़ी से है, वार्ड भी कोविड नाइन्टीन का बना हुआ है जलेन अस्पताल में, तो यहाँ पर आपको बता दें हम कि अजमेर के जलेन अस्पताल में कुल एक सौ तिरानवे मरीज जो हैं वो भर्ती हुए हुए हैं, जिनके नए मरीज जितने भी आए हैं उनके जांच के नमूने ले लिए जा रहे हैं, सैंपल प्रोसेस में है और बहुत जल्द इन, इन मरीजों के जो नतीजे हैं वो भी सामने आएंगे। इसमें से जो एक सौ सत्ताईस मरीज हैं उनकी हालत पूरी तरीके से स्थिर है। आज एक सुखद खबर ये भी है कि एक मरीज को कोरोना मुक्त होने के पश्चात चौदह दिन के क्वारंटाइन के लिए उसको क्वारंटाइन सेंटर भेज दिया गया है। और इस तरीके से अब अजमेर में, अजमेर के जो तकरीबन चालीस कोरोना के जो मरीज थे वो कोरोना से मुक्त हो चुके हैं। साथ में एक दुखद खबर भी है कि सोमवार को ही एक कोरोना पॉजिटिव मरीज की दुखद मौत भी हो गई है और इस हिसाब से अब कुल मिला के अजमेर के अंदर दो कोरोना पॉजिटिव मरीज की हत्या हो चुकी है। इसमें ये जो मरीज थे कोरोना के, इनके, इनके पैर के अंदर गैंग्रीन और सेप्टिसीमिया की बीमारी इनको थी और इस बीमारी के साथ में इनकी मौत हो चुकी है। साथ में आज मुख्यमंत्री ashok gehlot की जो वीसी थी उस वीसी के अंदर अजमेर के चिकित्सा विभाग के अधिकारी और अजमेर के डीएम मौजूद रहे। उस वीसी के अंदर मुख्यमंत्री ashok gehlot ने साफ तौर पर दिशा निर्देश दिया है कि मेडिकल स्क्रीनिंग और जांच के सैंपलों के अंदर किसी प्रकार की कोई कमी और कोई कोताही नहीं बरती जानी चाहिए, स्पष्ट तौर पर निर्देश दिया है। इस बात को लेकर मुख्यमंत्री ashok gehlot थोड़े से नाराज भी नजर आए। जो हमारे सूत्रों ने हमको जानकारी दी है कि मुख्यमंत्री ashok gehlot ये चाहते हैं कि जिस तरीके से जोधपुर के अंदर सैंपलिंग अब बहुत ज़्यादा की जा रही है, ठीक उसी तरीके से अजमेर का जो चिकित्सा विभाग है वो भी बहुत ज़्यादा संख्या के अंदर लोगों की सैंपल को कलेक्ट करे और उनके सैंपल, उनके नमूने को जांच के लिए भेजे, जिससे कि जो लोग कोरोना पॉजिटिव मरीजों के संपर्क में आ चुके हुए थे लेकिन चिकित्सा विभाग ने उन लोगों को घर पर ही होम क्वारंटाइन कर रखा था, उनके कई ऐसे मरीज हैं जो और जो कांटेक्ट के अंदर है, कांटेक्ट ट्रेसिंग में सामने आए हैं, उनके सैंपल नहीं लिए थे। तो मुख्यमंत्री ashok gehlot ने इस बात को लेकर नाराज़गी जताई है और उस नाराज़गी के साथ उन्होंने साफ निर्देश दिए हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में अजमेर के अंदर सैंपलिंग ली जाए और सैंपलिंग के बाद टेस्टिंग की जाए, जिससे कि जो छुपे हुए कोरोना पॉजिटिव के मरीज हैं जिनमें लक्षण नहीं है उनको बहुत जल्दी ट्रेस कर लिया जाए और उनसे कोई और व्यक्ति किसी प्रकार से ग्रसित ना हो, कोरोना संग कोरोना का जो वायरस है वो उनके अंदर ना फैले। क्योंकि लगातार देखा जा रहा है कि जिस इलाके से सौ के ऊपर मामले मुस्लिम मोची मोहल्ले इलाके से आ चुके हैं और उसके बावजूद भी यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो फिलहाल घरों में हैं, उनके सैंपलिंग नहीं हुई है, सिर्फ और सिर्फ स्क्रीनिंग का सहारा चिकित्सा विभाग ले रहा है। स्क्रीनिंग के ज़रिए लोगों को जो कोरोना पॉजिटिव मरीज जो हैं उनको ट्रेस नहीं किया जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे मरीज ऐसे हैं जिनमें कोरोना के लक्षण है ही नहीं।
इसीलिए मुख्यमंत्री ashok gehlot ने वीसी में ये स्पष्ट निर्देश दिए हैं कि Ajmer शहर के अंदर मैक्सिमम लोगों की सैंपलिंग की जाए, कोरोना पॉजिटिव, कोरोना के जो, अ, सैंपल हैं वो इकट्ठे किए जाए और इनकी जांच की जाए। खैर, अब देखना होगा कि, अ, मुख्यमंत्री के आदेश के बाद किस रफ्तार के साथ चिकित्सा विभाग इस इलाकों से और या और जो दू-, दूसरे हॉटस्पॉट इलाके हैं उन इलाकों से सैंपलिंग की रफ्तार कितनी जल्दी बढ़ाता है।